महाराज जी, अ, मेरे जीवन का एक प्रसंग है, जब मैं एट्थ क्लास में था, कोई पूजा पाठ कुछ नहीं करते थे, ठीक है। तो मेरे दादाजी ने एक बार बोला कि Hanuman chalisa पढ़ा करो, बच्चों को, स्टूडेंट्स को, सबको Hanuman chalisa ज़रूर पढ़नी चाहिए। मैंने उस दिन से Hanuman chalisa पढ़नी शुरू करी और आज तक कोई दिन नहीं जब मैं Hanuman chalisa ना पढ़ी हूँ मैंने किसी दिन। और वो दिन था और आज का दिन है, पूरी कॉलेज लाइफ, पूरी स्कूल लाइफ में कभी सेकंड नहीं आया। तो जो कहते हैं ना कि बल बुद्धि विद्या के देहूँ, तो ये बात मैंने अपने जीवन में तो सच होते देखी है।
देखिए, हनुमानजी परम क्वालिफाइड हैं। जब रामचरितमानस तुलसीदास जी ने शुरू करी तो वहां लिखा है, सीता राम गुणग्राम पुण्यारण्य विहारिणौ वंदे विशुद्ध विज्ञानौ कवीश्वरौ कपीश्वरौ। इन दोनों को साइंटिस्ट कहा। तो साइंटिस्ट कौन बनता भाई? जो पढ़ा लिखा होता है, विद्यावान जो होगा वही तो साइंटिस्ट बनेगा, वही तो वैज्ञानिक बनेगा। वाल्मीकि जी को भी वैज्ञानिक कहा और हनुमानजी को भी। फिर उसके बाद तुलसीदास जी ने Hanuman chalisa लिखा। तो युवानों को सबसे पहले क्या सीखना है? हनुमानजी कौन है? विद्यावान गुणी अति चातुर विद्यावान गुनी। रावण विद्वान था, लेकिन हनुमानजी विद्यावान थे। विद्वान होने के बाद भी छह शास्त्र चार वेद जिसकी खोपड़ी में बसते थे, वो राम की शांति का हरण करके ले आया। और जिसको कुछ लेना देना नहीं समाज से, दुनिया से, वो जिसकी शांति भंग हो गई, जिसकी शांति खो गई, उसकी शांति को ढूंढने निकला है। जरूरी नहीं, कभी-कभी विद्वान होने पर हम दूसरे की शांति का हरण करने लगते हैं, अपने आप को बहुत ज्ञानी समझकर। लेकिन विद्यावान व्यक्ति वो है जो खोई हुई शांति को लौटाने का प्रयास करता है। तो हनुमानजी के भक्तों को, युवानों को ये सीखना चाहिए कि सबसे पहले पढ़ाई, प्रथमे नार्जितेम विद्याम, पहले पच्चीस साल में जिसने विद्या नहीं अर्जित की, पच्चीस से पचास द्वितीय नार्जितेम धनम, जिसने पच्चीस से पचास तक धन नहीं कमाया, तृतीय नार्जितेम पुण्यम, फिर जिसने लुटाया नहीं, तो चतुर्थम किम करिष्यामि,
क्या किया?
क्या किया बताओ।